इस वीडियो में बहुलक के गुण, दोस और उप्योग के बारे में अद्दिन करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं बहुलक के लाब के बारे में। पहला जो लाब है वो है सरलता वर लोगपिरियत। बहुलक का सबसे महत्वोण लाब ये है कि ये है समझने में तता ज्यात करने में अत्यन्त सरल होता है। देनिक जीवन में इसका कापी प्रियोग किया जाता है। जैसे देनिक प्रियोग की वस्तों उदारन के लिए जूते, सिले-सिलाए कपड़ों आदी के संबन्द में ओसत आकार का तात परे बहुलक आकार से ही होता है। बहुलक अधिकतर निरिक्षन से ही मालूम हो जाता है। सतर स्रेणि में भी सरल गणन के लिए द्वार आई इसका निर्दारन हो जाता है। दूसरा जो बहुलक का लाब है, वो हैं चारब मुल्यों का नियूंतम परवाव। भवुलक पर स्रेणी के चरम मुल्यों का या सिमान्ति काईयों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है नियमित आवर्ती वंटन में केवल भवुलक वरग या मुल्य और उसके आसपास की आवर्तियों के आधार पर भवुलक निर्दारित पर पर नहीं चरम मुल्यों या सिमान्ति काईयों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है नियमित आवर्ती वंटन में केवल भवुलक वरग या मुल्यों और उसके आसपास की आवर्तियों के आधार पर ही भवुलक निर्दारित किया जा सकता है सबी आवर्तियों की जानकारी आवस्यक नहीं है तीसरा है बिंदू रेक ये निर्दारन भवलक का मुल्ले रेका चित्र बना कर भी निर्दारित किया जा सकता है चोटा लाब है भवलक का सर्वोतम प्रतिनी दितम भवलक स्रेणी का वह मुल्ले है जो सबसे अधिक बार पाया जाता है अते वह समोह का सर्वोतम प्रतिनी दितव करने वाला अंक है इसका मुल्ले समोह में दिये वे मुल्लों में से एक ही होता है ये तो भवलक के लाब हुए है अब हम देखते हैं भवलक के दोस भवलक का जो सबसे बड़ा दोस है वो है ए निसित वे ए इस्वस्ट भवलक सबसे अधिक ए निसित वे ए इस्वस्ट माद्दे है ये सभी पदों की आवर्तियां समान हो तो ये निसित नहीं खा जा सकता कभी-कभी एक समुव में दो या दोसे अधिक भवलक भी हो सकते हैं दूसरा दोस बीजगनितिये विवेचन का अभाव भवलक का उन्नत रीतियों में बहुत कम परियोग होता है क्योंकि सरेणी के सभी पदों पर आदारित नहीं होने के कारण इसका बीजगनितिये विवेचन सम्भव नहीं है बीजगनितिये विवेचन के अभाव के कारण बहुलक का उन्नत रीतियों में परियोग बहुत कम होता है तीसरा दोस है चरम मुल्यों की उपेक्सा बहुलक सीमान्त पदों को कोई महतव नहीं देता अतर जहां सीमान्त पदों को भी महतव देना हो वहां ये बिल्कुल अनुप्यूक्त है फिर आगे बहुलक का जो अगला दोस है वो है कुल मुल्य ग्यात नहीं होना ये दी बहुलक मुल्य और पदों की सिंक्या ग्यात हो तो उनकी गुणा करके समोय के सब मुल्यों का जोड ग्यात नहीं हो सकता ये भी बहुलक का एक दोस माना जाता है पांचवद ब्रहमात्मक कभी-कभी बहुलक समंग सरणी का प्रतिनिद्यतों नहीं करता है। इसे परिस्तती में बहुलक से ब्राहमातमक निस्कर्ष निकलते हैं। अगला दोस है वरग विस्तार का प्रभाव। बहुलक मुले बहुत कुछ वरग विस्तार पर भी निर्बर होता है। वरगांतरों के विस्तार में परिवर्तन होने पर बहुलक भी परिवर्तित हो जाता है। यह इसके दोस्ते अब हम देखते हैं बहुलक के उप्योग। इतने दोस होते वे भी दैनिक जीवन तता व्यापारिक सेतर में बहुलग का काफी परियोग किया जाता है। दैनिक जीवन में जो दैनिक परियोग की वस्तुएं होती है जैसे जूते सिले सिलाई कापड़े आदी के संबन में बहुलग का बहुत परियोग होता है। व्यापार तता वानिचे के सेत्तर में बहुलक का व्योग व्यापार तता वानिचे में बहुलक का बहुत पर्योग होता है व्यापारीक पुर्वानुमानु में बहुलक एक महत पुन पत परदर्शक होता है विभिन वस्तों की लोग पिर्यत्य का धेन भी भवलक डुवाराई किया जाता है फिर अगला जो भवलक का उपयोग है वो है मोसम संबंदी पुर्वानुमानू मोसम संबंदी पुर्वानुमानू में भी भवलक का ही परियोग किया जाता है फिर वस्तों की लोग पिरेता के अध्येन में भी बहुलब का परियोग उप्योग किया जाता है इनके लावा जीव सास्तर में विविन समस्याओं का अध्येन करने के लिए भी बहुलब बहुत उप्योगी सिद्ध होता है इस तरह से हमने भी बहुलब के लाब, भी बहुलब के दोस और भी बहुलब के उप्योग के बारे में अध्येन किया भी बहुलब का परियोग वहाँ पर किया जाता है जहां पर ये देखना होता है कि सबसे अधिक बार कौन सा मुल्ले पाया जाता है तो इस इस्तिती में हम भी बहुलब का परियोग करते हैं जैसे कोलर का माध्याकार या ओसताकार ज्यात करना हो या प्रतिवेक्ति या प्रतिमसीन ओसत उत्पादन ज्यात करना हो या फिर टेलीफोन कोल की ओसत संक्या ज्यात करनी हो अत्वा प्रति संस्ता के ओसत लाब को ज्यात करना हो तो वहां पर बहुलब का परियोगी किया जाता है इस तरह से बहुलब का अप्योग देनिक जीवन तता व्यापारिक शेतर में कापी किया जाता है अगले वीडियो में हम माध्यका या मीडियन के बारे में अध्यन करेंगे वहां पर हम माध्यका के अर्थ माध्यका की विविन स्रेणियों में ज्यात करने की जो वीडिया है या रीतिया है वो देखेंगे